Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach Hindi Vyakaran standard three. बच्चों, आज मैं आपको हिंदी व्याकरण के अंतर्गत विशेषण पढ़ाने जा रही हूँ। बच्चों, आपने विशेषण से ही मतलब होता है विशेषता। विशेषण का मतलब ही होता है विशेषता, कि जो शब्द किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता को बताता है उसे विशेषण कहते हैं। आओ हम कुछ इस चित्र के माध्यम से भी हम इसे समझने का प्रयास करते हैं। बच्चों, मैंने यहाँ पर एक आम का चित्र बनाया। ये आम का चित्र है। अब ये आम आम में बहुत सारे गुण भी होते हैं, दोष भी होते हैं इसका। जैसे ये आम है तो ये एक ही आम है। ये आम कच्चा भी, आम कच्चा भी होता है, आम पका हुआ भी होता है, आम खट्टा भी होता है, आम लाल भी होता है, आम पीला भी होता है, आम रसीला भी होता है, आम हरा भी होता है, आम बड़ा भी होता है और आम छोटा भी होता है। तो आपने देखा बच्चों कि इस एक ही आम के कितने सारे गुण और दोष हैं। तो ये सारे चीज जो है, खट्टा है, लाल है, पीला है, रसीला है, हरा है, बड़ा है, छोटा है, मीठा है, कच्चा है, एक है, पका है, खट्टा है, ये सब इस आम के बारे में ही बता रहे हैं। इस आम के बारे में ही बता रहे हैं, चाहे आम का रंग पीला है या आम का स्वाद रसीला है या आम का रंग हरा है या आम बड़ा है या आम छोटा है, आम का स्वाद मीठा है या आम का स्वाद खट्टा है या आम कच्चा है या आम पका हुआ है। तो बच्चों, अब आपको इस चित्र के द्वारा समझ में आया होगा कि एक ही संज्ञा या सर्वनाम शब्द के कई विशेषण हो सकते हैं। तो बच्चों, हम विशेषण की परिभाषा क्या लिखेंगे कि जो संज्ञा, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। बच्चों, एक बार फिर ध्यानपूर्वक आप विशेषण की परिभाषा को सुनो कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। अब बच्चों, विशेषता में आपको गुण अवगुण भी आता है, रंग रूप भी आता है, माप तौल भी आता है, संख्या भी आएगा, आकार भी आएगा, स्वाद भी आएगा और अवस्था भी आएगा। तो अब हम देखेंगे कि गुण अब और अवगुण, किसी भी संज्ञा या सर्वनाम शब्द का गुण और अवगुण में क्या आ सकता है। अच्छा है, बुरा है, चतुर है, होशियार है, लायक है, नालायक है, ये सारे शब्द जो आएंगे ये गुण अवगुण के अंतर्गत आएंगे, जो सब संज्ञा के गुण और अवगुण की विशेषता को बताता है।
दूसरा है बच्चों रंग रूप। किसी भी संज्ञा और सर्वनाम का रंग रूप भी हो सकता है कि सुंदर है, गोरा है, पीला है, लाल है, बैगनी है, काला है, ये सब शब्द जब आएँगे तो ये रंग रूप के अंतर्गत उसकी विशेषता बता रहा होगा। माप तौल के अंतर्गत हमें आधा लीटर लेना है या पाँच मीटर लेना है या दो किलोमीटर जाना है, तो ये सब माप तौल के अंतर्गत उसके गुण होंगे। संख्या में बच्चों कि एक चम्मच, तीसरा दल, पांचवी, ये सारे शब्द एक दो तीन चार पाँच छः सौ, ये सब जो आया यह संख्या को बताता है। ये आपको संज्ञा या सर्वनाम की संख्या को बताता है। जैसे एक चम्मच है तो चम्मच क्या है यहाँ पर, संज्ञा है, एक यहाँ पर उसकी विशेषता बताया। आकार में अब वस्तु छोटा है, बड़ा है, ऊँचा है, गोल है, मोटा है, कैसा है, यह उसके आकार की विशेषता को भी बताता है। अब है स्वाद। विशेषण शब्द में विशेषण शब्द जो है वह संज्ञा के स्वाद के बारे में भी बताता है। जैसे वह मीठा है, वह वस्तु खाने योग्य है तो वह मीठा है, कड़वा है, खट्टा है, नम, नमकीन है, क्या है, ये स्वाद के बारे में भी बताया। अब बच्चों <clears throat> कुछ संज्ञा शब्द ऐसे होते हैं जिनकी विशेषताओं के अंतर्गत उनका उनकी अवस्थाओं की जानकारी दी जाती है। जैसे बूढ़ा, जवान, अमीर, गरीब, युवा, ये सारे चीज इस अवस्था के अंतर्गत अंतर्गत आते हैं। अर्थात ऐसे भी कह सकते हो कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की गुण, अवगुण, रंग, रूप, माप, तौल, संख्या, आकार, स्वाद, अवस्था इत्यादि को की विशेषता बताते हैं, उन्हें हम विशेषण कहते हैं। तो अब अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा। अब एक वाक्य देखिए बच्चों यहाँ पर कि मुझे थोड़ा पानी दे दो। अब ये मैंने लिखा कि मुझे थोड़ा पानी दे दो, तो इसमें विशेषण पहले आ रहा है। यहाँ संज्ञा शब्द पानी है और पानी से पहले विशेषण आ रहा है। दूसरा वाक्य मैंने लिखा है आम कच्चा है, इसमें कच्चा विशेषण है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं बच्चों कि विशेषण शब्द संज्ञा से पहले भी आ सकता है और संज्ञा के बाद भी आ सकता है। अब है कि हम जब ये वाक्य लिखे हैं, अब आपको विशेषण में ही विशेष से जुड़ता है कि विशेष से किसे कहेंगे कि तो जिन शब्दों की विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेषण कहते हैं। यानी कि विशेषण जिस शब्द की विशेषता को बताता है, जिन शब्दों की विशेषता बताई जाती हो उसे विशेषण कहते, विशेष्य कहते हैं बच्चों। जैसे हम यहाँ पर लिखेंगे कि काला घोड़ा, दौड़ रहा है। तो इसमें काला घोड़ा जो होगा, इसमें घोड़ा शब्द संज्ञा है और संज्ञा ही विशेष्य होता है। तो घोड़ा के बारे में काला रंग बताया गया तो काला ये विशेष्य हो गया और घोड़ा शब्द जो आएगा वह विशेष्य कहलाएगा। तो काला विशेषण हो गया और घोड़ा विशेष्य हो गया। अर्थात कि जिन शब्दों की विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेषण कहते हैं। विशेष्य, सॉरी, विशेष्य किसे कहेंगे बच्चों? कि जिन शब्दों की विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेष्य कहते हैं। विशेष्य हमेशा संज्ञा और सर्वनाम ही होते हैं। इस तरह से आपने क्या क्या जाना बच्चों? कि संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के गुण, अवगुण, रंग, रूप, माप, तौल, आकार, स्वाद और अवस्था आदि के बारे में बताते हैं। तीसरा कि जिनकी विशेषता बताई जाती है वे विशेष्य कहलाते हैं, चाहे वह संज्ञा हो या सर्वनाम हो। संज्ञा और सर्वनाम हमेशा विशेष्य ही होते हैं। तो आज इतना, धन्यवाद।